प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार आप सभी का इस एकलास में आर्दिक अभिनंदन है स्वागत है आज हम मानिश्मर्थी का जो दीति अध्याय उसका पचासवा पद्द्ध है उसका मध्यन करेंगे चुकि पिछले वर्ष जो है विए पार्ट प्रथम के विद्यार्थियों को प्रमोट किया गया था प्रन्तु इस बार प्रमोट के इस फर्स्ट कोई आदेश आये नहीं है 11 तारीको ही यूजीशी ने गैडलाइन जारी की थी कि हमने कोई ऐसा आदेश जो है भी दिया नहीं है तो अभी तक हमारे को यही तैयारी रखनी है कि हो शकता है कि हमारी प्रिक्षा हो जाए और फिर दूसरी बात मैं आपसे यह करना चाहता हूं कि पढ़ावा कभी भी वेकार नहीं चाहता है और नहीं तो कम से कम नोलेज ही आपका बढ़ेगा चुकि मैं भी आप लोगों के लिए समय निकाल करके जब यह वीडियो बना रहा हूं तो आप लोगों को सुनने में पढ़ने में मेरे साब से कोई परिशानी नहीं होनी चाहिए जिन गरंथों की विशे में आप सुना करते थे जिन गरंथों की विशे में आप जो है दूसरों के माध्यम से आपके पास बात आती थी उन गरन्तों को आप श्यम जो है आज इस पीपीटे के मादम से आप पड़ सकते हैं, सुन सकते हैं, देख सकते हैं तो मनुश्मर्थी का दीती जो अध्याई है इसके अंदर हमारा परसंग चल रहा था कि जो ब्रमचारी हैं तिनों वरनों के जो ब्रमचारी हैं वो बिक्षा मांगने के लिए जब जाते हैं तो उस समय कौन से वरन का ब्रमचारी है किस परकार से बिक्षा मांगते समय वह संबोधन करें इस बात के विशे में हमने पहले जो इससे वीडियो आया था या मैं आप से यूं कहूं कि 49 नमर का जो पद्दे था उसके अंदर ये बात कही गई थी कि बिख्षा मांगते समय ब्रामन वरण का यदी ब्रमचारी है वह यदी बिख्षा मांगे तो भवती जो शब्द है उसका पूर्व प्रियोग करें खत्री वरण है तो उसका वह मद्दे में प्रियोग करें और वेशे जैसे मालो कोई ब्राह्मन वरन का ब्रह्मचारी है तो वह कहेगा बहुति बिक्षाम देही चत्रिय वरन का है तो वह कहेगा बिक्षाम बहुति देही बिक्षाम बहुति देही और यदि वह वैश्य वरन है और वैश्य वरन का यदि ब्रह्मचारी है तो वह बहुति जो है व प्रियास किया था आज ही यह जो हमारा पच्चासवा जो पत्दे हम इजिसका अध्यन करने जा रहे हैं यहां इसके अंदर बिक्षा की जो ग्राहेता है उसके संदर्व में कहा है कि सबसे पहले ब्रहमचारी जो है बिक्षा मांगने के लिए खाँ जाए और मोटा मोटी में ह सकते हैं कि उसका जो प्रोटोकोल है और बिक्षा मांगने के लिए जब जाए तो उसके विशे में यह बात तो उसके विशे पहले दिन जो है माता और उसके बाद में जो है बहीन श्वशारम निजाम भगीनी माता की जो बहीन है और जो ब्रह्मचारी का अपमान ने करती हो उसके समीब जाकर के जो बिक्षा मांगे कहने का ताथ पर यह हुआ कि सर्वा पर्थम अपने खुद के जो परिवार जन है उनसे वो बिक्षा मांगे और स्वजनों को भी चाहिए कि वह इसका जो है अनादर ने करें और यह जो प्रक्रिया है नवयुक को और भी अधिक विनित वनाने के लिए कहा गया है और इसके अंदर यह बात कही गई है अनुष्टूप चंद का यह जो है उदारन है और अब हम चलते हैं 51 जो पद्दे है उसकी ओर हम बढ़ रहे हैं और यहां पे कहा समारिते तू तद भेक्षम यावत अनन्यम आयेया निवेद्यम गुर्वे अनि अस्नियाद आचम में प्रांक मुखह सुची ही बहुत ही बढ़िया या यह कहें कि बहुत ही अच्छा मेसेज कहा इसके अंदर चोंकि ततकालिन समय के अंदर इसका बहुत ही जो है महत्वे था और जो भी बिक्षा लाता है लाकर के वह है गुरू के सामने रख दे गुरू को निवेदन कर दे गुरू को शुपूर्द कर उसको वह समर्पित कर दे गुरुवे निवेदे और ततस्त अस्से आगया इसके पस्षा आते जो गुरु का आदिस मिलता है या गुरु जो भी आगया देता है उस आगया के अनुशार जो है आचम में सुची ही प्रांक मुखह है असनी आता है या आचमन करता हुआ या आच कि मुख करके यदि बोजन करोगे तो उसका क्या फाइदा होने वाला है यह बात यहां पे कई है और इस पद्ध्य के रिद्ध्य मुखह है अब जो भिख्षा मांगने का जो पुठ्रो काल था और उसको लाकर के जब खाए कौन सी दिशा के अंदर मुख करके यदि बोजन करता है तो उसमें उसको जो है क्या फलप्राथ होता इस विशे में कहा आयुशम इच्छन यानि जो आयुख को चाहने वाला है पूरव की और मुख करके जो है बोजन करे आयुशम इच्छन प्रांक मुख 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 भूकते यससम दक्षिना मुख है और यसको प्रात करने वाला या यसको चाहने वाला ब्रमचारी है वह दक्षिन की और मुख करके जो है वो बोजन करे श्रीयम इच्छन और श्री को चाहने वाला लक्षमी को चाने वाला पस्यमी की और जो है मुख करके जो हो भोजन करें और प्रतंग मुखा रितम रितम चा इच्छन उदंग मुखा है भूंगते और सत्य का चुपल चाने वाला है उतर दिशा की और जो है मुख करके जो है भोजन करें इस परकार से जो भोजन है उस भोजन का क्या प्रोटोकॉल है उसे के विशे में जो है ये बात कई है कि कौन सी दिशा के अंदर मुख करके जो है भोजन करें ये भी अनुश्टूप जो छंद है इसी का ही उदारन है इसमें अव्य दिये हुए ह यह बोजन के आधी तथा अंत के अंदर आचमन के विशे में कहा गया और कहा उप इस परीशे दिविजो नित्यम अनम अध्यात समाहिता है भुब्तवाच उस परीशेत सम्यम गद्भी ही खानी चई समिस्परीशेता है यहां जो भोजन है उस भोजन को किस प्रकार से करें ये कहा दिविजा है नित्यम उस उपस्प्री से यनि जो दिविजा है वह दिविजा नित्य शावदानी से हाथ पेर दो करके आचमन करें दिविजा है नित्यम उस उपस्प्री से यनि जो दिविजा है वह नित्यम उपस भॉज़न के अंत में भी हाथ पर दोकर के आजमन करें और जल के हत्थ से और कान नाक उसका वह स्पार से करे कानी का मतलब यहां आँख से है, कान से हाधी हुआरी हो जो हमारी इंदरीया है, उनसे है तो इस परकार से यहां पर यह जो बात कही है खेका यहां जो बात कही है कि इस परकार से आकास से है या जो हमारी इंद्रियें है आँख है नाक है कान है इनको जो है इस पर्स करने के विशे में बात कही है तो बोजन के अंत में भी जो हो आजमन करे इसके विशे में जो है यह बात कही है और अब चोवनवा जो पद्दे क यहां पे कहा पुजये दशनम नित्यम अध्यात चे एतत कुतशयन द्रिश्टवार रिश्यत प्रसी देत चे प्रतिन देत चे सर्वशा है। अशनम नित्यम पुजयेत अशनम नित्यम पुजयेत यहीं अन्य उस अन की हमेशा पुजया करें एतत चे एकुतशयन अध्यात है। प्रोटोकॉल है किस प्रकार से हमारे को जो है उस अनका भक्षन करना चाहिए इसकी विसे में बात कई अनुष्टुप्षन का उधारन समय बहुत कम रहता है इसलिए समय के इसाफ से सारी चीजे देखते हुए जो है थोड़ा सा इसको आपको बताना पढ़ रहा है पूजितम अन्तिम पते आज की वीडियो का पूजितम हयसनम नित्यम बलम उर्जम चाहिए अच्छती ए पूजितम तद भुप्तम उबयम नासियत इधम यहाँ जो भोजन है उसके विसे में ही ये बात कही है और कहा कि ए सरदा से कभी भी भोजन नहीं करना चीए इसमें बह होना का जो है बहुत ही बड़ा रोल यानि महत्व होता है इसलिए कहा ही पूजितम अशनम नित्यम बलम यानि हमेशा इस परकार से मान सम्मान के साथ में प्रती दिन जो भोजन किया हुआ होता है या यह कहें कि मान सम्मान के साथ में प्रती दिन भोजन जो व्यक्ति करता ह वह अन जो होता है बलम उर्जाम चाया चादी यानी वह जो अन होता है वह अन प्राणों को बल देता है शरीर को बल देता है और जो आनादर के साथ में निंदा करके जो बोजन करते हैं वो तो दोनों को ही अर्थार्दे करने से दोनों यानि जो बल हैं उनको वह नस्ट कर देता है इसलिए जब भी भोजन करें हमेशा हाथ जोड़ करके उनका श्वागत करें वेलकम करें ब्रमचारियों की संदर में बात कही और यदि हम इनसे प्ररित यदि होना चाहते हैं तो हम भी जो है अनका हमेशा मान समान करें और उसके बाद में भोजन करें तो सभी के लिए लाबदाइक होता है तो मैं समझता हूँ कि आप लोग जो है इसको आप देखेंगे पट सुनेंगे और लास्ट में एक प्रात्नाम आपसे कहना चाहूंगा कि अपना जो चैनल है इसको आप सब्सक्राइब और से करें धन्यवाद